नमस्कार दोस्तों, मैं सोनू और आप देख रहे हैं Technical sonu tech चैनल। बहुत ही यूजफुल जानकारी आज मैं जा रहा हूं देने आपको। देखिए यहाँ पे जैक्वार का 5 वे Diverter लगा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं पानी यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। बिल्कुल नया Diverter है, प्रेशर यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। देखिए जाली भी खोल के दिखा रहा हूँ, बिल्कुल साफ़ है, फिर भी प्रेशर यहाँ पे नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, कैसे सॉल्व होगा, वीडियो में अंत तक बने रहिए, मैं आपको बताता हूँ। देखिए इसमें क्या दिक्कत है। सबसे पहले यहाँ पर हैंडल है, हैंडल को खोलना है। 4 नंबर का एलन की लगेगा, एलन की से इसको खोल लेंगे। नीचे एक छोटा सा स्क्रू होता है, उसको खोल के बाहर निकालेंगे तो ये हैंडल निकल जाएगा। देखिए हैंडल को निकाल लिया, छोटा वाला स्क्रू आप देख सकते हैं यहाँ पे है। अब क्या करेंगे, देखिए ये सावर वाला नॉब है, सावर वाले नॉब को भी खोलेंगे। 4 नंबर का एलन की इसमें भी लगेगा, छोटा सा स्क्रू इसमें भी है। देखिए इसे भी खोल के निकाल लिया मैं। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब बारी है यहाँ पे कवर को निकालना। ये देखिए ये जो कवर दिख रहा है ना, कवर को खोल लेंगे। देखिए निकल गया, वाशर इसके अंदर ही रह गया। वाशर को वापस निकाल लेना है, इसमें लगा देना है, दोबारा लगाते समय ज़रूरत पड़ेगी इसकी। अब क्या करेंगे, अब हम इस कवर को निकालेंगे। देखिए कवर को निकाल लिया मैं। वाशर होता है ब्लैक कलर का, उस पर ये हैंग रहता है। अब बारी है यहाँ पे सावर वाला नाप को खोलने की। देखिए खोल लिया, स्प्रिंग यहाँ पे दिखाई दे रहा है, स्प्रिंग के जरिए ही प्रेस होता है ये। ठीक है, अब दोनों को खोलेंगे। ये सावर वाला जो नॉब दिख रहा है, देखिए यहाँ पे बना हुआ है, 24 नंबर पाना लगेगा। और ये वाला जो मेन कार्टेज है Diverter का, इसमें पाइप रिंच से खुलेगा। पाइप रिंच से इस तरह से घुमा के आपको खोल लेना है। देखिए ज़्यादा टाइट नहीं रहता है, बस थोड़ा सा प्रेस करेंगे। देखिए इस तरह से ये खुल गया। सप्लाई चालू है, देखिए पानी गिर रहा है, सप्लाई बंद करना पड़ेगा। बंद करके ही आप चेक करेंगे। अभी दरअसल क्या है, देखिए नया फिटिंग हुआ है ना, तो इसमें आ गया है कचड़ा। जो भी प्लम्बर पाइप वगैरह काटते हैं ना, तो उसका कचड़ा इसके अंदर आ गया है। ठीक है, अब वही कचड़ा जो है आपको साफ़ करना है। अंदर तक पूरा फंसा हुआ हो सकता है कचड़ा, तो वो सब निकाल देंगे तो पूरा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। देखिए कार्टेज आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार यहाँ पे बाहर निकल गया है। पानी देखिए अभी चालू है, देख सकते हैं। कार्टेज निकालने के बाद भी पानी यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम आ रहा है। इसमें इतना ही प्रेशर नहीं, बहुत ज़्यादा है। देखिए फूंक मार के इस तरह से कचरा पूरा निकाल देना है। अगर थोड़ा कचरा होगा तो फिर फूंक मारने से निकल जाएगा, अगर फिर भी नहीं निकलता है तो फिर आप सुई वगैरह से निकाल सकते हैं। बस इसमें कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता है, कचरा ही होता है। कचरा क्लीन कर देंगे, फॉल्ट आपका क्लियर हो जाएगा।